Hello friends I am Harsh Goswami. So आज हम एनसीईआरटी क्लास नाइन के चैप्टर नंबर वन के वन पॉइंट वन के का क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। सो, यह आज हमारा क्वेश्चन है find six rational numbers between three and four मतलब हमको थ्री और फोर के बीच में से छः रेशनल नंबर्स ढूँढने हैं सिक्स रेशनल नंबर्स ढूँढने हैं। सो, हम इधर थ्री को थ्री पॉइंट वन लिख सकते हैं। अगर मतलब वैसा का वैसा लिखना है तो थ्री अपॉन वन लिख सकते हैं। और जो फोर है उसको हम फोर फोर अपॉन वन लिख सकते हैं। और अगर जब फ्रेंड्स जब भी हमारा रेशनल नंबर निकालने की बात होती है और अगर इसके बीच में अगर छः रेशनल नंबर्स नहीं होते, पॉसिबल नहीं है तो हमको उस नंबर को कोई भी मतलब वो वो नंबर से उससे बड़े वाली फिगर से मल्टीप्लाई कर देना है। मतलब अगर इधर थ्री है तो हम इसको टेन से मल्टी मतलब फोर से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर ये इजीली मतलब हमको करना हो तो हमको ये ज़ीरो की नेक्स्ट ज़ीरो वाली फिगर जो आए उससे अगर मल्टीप्लाई करें तो ज़्यादा बेहतर रहता है। सो मैंने इस थ्री को टेन से मल्टीप्लाई किया है। So three into ten and one into ten so is equals to three thirty हो जाएगा थ्री टेन ज़ा थर्टी और वन टेन ज़ा ऑब्वियसली टेन नहीं होगा। सो, इधर आ गया थर्टी अपॉन टेन हो गया और इस साइड में आ गया फोर्टी अपॉन टेन क्योंकि इधर फोर था थ्री नहीं था। और इसमें जो हमारे आंसर्स होंगे उसके बीच में फ्रेंड्स देखो इधर थ्री और फोर के बीच में हमारे पास रेशनल नंबर्स निकालने के लिए पॉसिबल नहीं था, लेकिन अब पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि ये थर्टी टू फोर्टी हो चुका है और ये याद रखना है फ्रेंड्स आपको कि जो नीचे का जो नंबर्स होगा ये जैसे हमारे में मेरे पास इधर इधर दोनों में टेन है, वैसे अगर कोई भी फिगर आप लो तो दोनों में फिगर नीचे की सेम होनी चाहिए। सो, इधर हमारा आंसर बनता है thirty one upon ten, thirty two upon ten, thirty three upon ten, thirty four upon ten, thirty five upon ten और इधर थर्टी सिक्स अपॉन टेन भी हो सकता है। मतलब आप थर्टी वन से लेकर थर्टी नाइन तक वो सारे नंबर्स इसमें लिख सकते हो। और फ्रेंड्स अगर thirty one to thirty nine मतलब हमारे पास सिर्फ नाइन रेशनल नंबर्स हुए और अगर इसमें बोला है फिफ्टीन रेशनल नंबर्स मतलब ज़्यादा दिए हैं तो हमको क्या करना है, ये जो टेन है उसकी जगह पर हंड्रेड कर देना है। तो क्या हमारे पास रेशनल नंबर्स बीच के भी बढ़ जाएंगे। सो, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू और next question in is our next video. Thanks for watching और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और बने उतना शेयर करना और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.